Hello Friends, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जो अपडेट हम आप लोगों को देने वाले हैं वो देने वाले हैं यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोगों को आधार कार्ड के बारे में। आधार कार्ड में अगर आप लोग कोई भी चीज जो यहाँ पे अपडेट करना चाहते हैं, चाहे वो आप लोगों का नाम हो, फादर का नाम हो, या डेट ऑफ बर्थ हो, या आप लोगों का यहाँ पे address करेक्शन हो, आप लोग खुद से अपना जो है यहाँ पे आधार कार्ड को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे UIDAI के तरफ से ये जो सुविधा अब सभी को दे दिया गया है कि आप लोग खुद से अपना जो है यहाँ पे आधार कार्ड अपडेट कर सकते हैं। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को आधार कार्ड अपडेट के बारे में बताने वाला हूं कि आप लोग अपने आधार कार्ड में क्या-क्या चीज खुद से अपडेट कर सकते हैं। सो अगर आप लोग अपना यहाँ पे नाम, फादर का नाम या address किसी का भी बदलना चाहते हैं तो आप लोग खुद से जो है इसे अपडेट कर सकते हैं। तो अपडेट करने की पूरी प्रक्रिया क्या है आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो आप लोग वीडियो को अंत तक देखते रहिए ताकि आप लोगों को यहाँ पे पूरी जानकारी मिल सके इस वीडियो के द्वारा और आप लोग खुद से घर बैठे अपना जो है यहाँ पे आधार अपडेट कर सके। सो फ्रेंड्स, आधार अपडेट करने की पूरी प्रक्रिया क्या है आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग अगर इस चैनल पे नए हैं और पहली बार इस चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि आप लोगों को आगे इसी तरह की वीडियो मिलते रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे जो है अपने गूगल के क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है और यहाँ पे टाइप करना है UIDAI। जैसे आप लोग यहाँ पे टाइप कीजिएगा UIDAI, आप लोगों को यहाँ पे आधार कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके जाया जाएगा। तो आप लोग जैसा कि यहाँ पे ये लिंक देख सकते हैं, इस लिंक पे पहले वाले लिंक पे आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग क्लिक कीजिएगा तो आप लोगों को यहाँ पे जो है, जैसे आप लोग इस लिंक पे क्लिक कीजिएगा तो उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे जो है क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप लोगों का ये लिंक जो है कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप लोग यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस खुल जाते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिलेगा डेमोग्राफिक डाटा का। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये update demographic data and check status, इस पे आप लोगों को सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग क्लिक कीजिएगा तो उसके बाद ही आप लोगों का यहाँ पे जो है ये ओपन होके आप लोगों को यहाँ पे नया वाला पेज पे आप लोगों को लेके जाया जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं तो कुछ इस तरह का यहाँ पे आप लोगों के सामने ये इंटरफेस ओपन होगा। आप लोगों को यहाँ पे आधार अपडेटेशन के लिए यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देते हैं, जैसे कि यहाँ पे download Aadhaar, PVC Aadhaar card order, उसके बाद चेक आधार पीवीसी कार्ड का स्टेटस। तो आप लोगों को यहाँ पे आप लोग जो अपना आधार कार्ड अपडेट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लोगों को जो है, जैसा कि ये लॉगिन वाला ऑप्शन आप लोगों को दिख रहा है, आप लोगों को यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। तो लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को जो है यहाँ पे इस पे क्लिक करना होगा। क्लिक आप लोग जैसे ही कीजिएगा तो ये जो है एक नया पेज आप लोगों के सामने ओपन होके आ जाएगा कुछ इस तरह का, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं।
तो यहाँ पे आप लोगों को जो ऊपर में आप लोगों का यहाँ पे जो है आधार नंबर टाइप करना है और इस वाले कैप्चा कोड को जो है, ये जो आप लोगों को कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, ये इस कैप्चा को आप लोगों को यहाँ पे फिलअप कर देना है। तो फिलअप करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे अपना आधार नंबर टाइप करना होगा। तो कुछ इस तरह से अपना जो आप लोग यहाँ पे आधार नंबर टाइप करेंगे और आप लोगों का आधार कार्ड से जो यहाँ पे मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी आप लोग अपना आधार कार्ड अपडेट कर पाएंगे। तो आधार कार्ड अपडेट करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे जो अपना आधार नंबर टाइप करना होगा। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को एक आधार नंबर टाइप करके दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों को अपना जो है यहाँ पे आधार नंबर टाइप कर देना है और आधार नंबर टाइप करने के बाद इस कैप्चा कोड को यहाँ पे आप लोगों को फिलअप कर देना है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो है कैप्चा कोड को फिलअप मैं आप लोगों को करके आगे का प्रोसेस यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो कुछ इसी तरह से आप लोग जो है यहाँ पे अपना जो है कैप्चा कोड फिलअप करने के बाद आप लोगों को सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग सेंड ओटीपी वाले पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके जो जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर हो गए उस पर आप लोगों को एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आप लोगों को जो है यहाँ पे एंटर कर देना है। जैसे आप लोग यहाँ पे ओटीपी को एंटर कीजिएगा उसके बाद आप लोगों का जो है यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो आप लोगों का यहाँ पे जो है आप लोगों का आधार कार्ड का यहाँ पे लॉगिन ले लिया जाएगा और आप लोगों के साथ कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आप लोगों को दिखेगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पे डैशबोर्ड देख सकते हैं तो यहाँ पे एक नया जो है विंडो आ चुका है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अपडेट आधार ऑनलाइन का। तो आप लोगों को यहाँ पे अपना जो है address या कोई भी चीज अपडेट करना है तो सबसे पहले आप लोगों को इस पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरह का यहाँ पे आप लोगों के सामने एक जो है टैब ओपन होगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं प्रोसेस टू अपडेट आधार, इस पे आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग क्लिक कीजिएगा तो आप लोगों को जो है यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे आप लोगों का जो है यहाँ पे नाम का एक आप लोगों को ऑप्शन दिया जा रहा है। सेकंड नंबर पे आप लोग अपना डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हैं, जेंडर भी चेंज कर सकते हैं और साथ ही साथ आप चाहे तो यहाँ पे address भी अपडेट कर सकते हैं। तो जो भी चीज आप लोग यहाँ पे जो है अपडेट करना चाहते हैं वो आप जो है अपडेट करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को जो है यहाँ पे इसको जो है जो भी चीज, जैसे कि आप लोग अगर address बदलना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को address वाले ऑप्शन पे टिक करके प्रोसेस टू आधार अपडेट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने यहाँ पे जो है address आ जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि ये मेरा जो है पहले वाला यहाँ पे address दिखाई दे रहा है जो कि आप लोगों के आधार कार्ड पे होगा। और अब जो है आप लोग यह इसे बदलना चाहते हैं तो आप लोगों को जो है यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे जो है address टाइप कीजिएगा, सबसे ऊपर जो है यहाँ पे केयर ऑफ का नाम होगा। उसके बाद आप लोगों का यहाँ पे बिल्डिंग का नाम पूछा जा रहा है, रोड नंबर पूछा जा रहा है, एरिया आप लोगों को डालना है, लैंडमार्क डालना है और पिन कोड डालना है। तो कुछ इस तरह से जैसे ही आप लोग यहाँ पे डालिएगा तो आप लोग देख सकते हैं मैं यहाँ पे जैसे ही पिन नंबर एंटर करूंगा उसके बाद जो है यहाँ पे आप लोगों का डाटा जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। आप लोग चाहे तो यहाँ से अपना गांव भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों का यहाँ पे पोस्ट ऑफिस का नाम आ जाएगा। कुछ इस तरह से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो पूरा डिटेल्स जो खुद ब खुद फिलअप होके आ जाता है। अब आप लोगों को यहाँ पे नेक्स्ट वाले यहाँ पे जो है नेक्स्ट ऑप्शन है कि आप लोगों को यहाँ पे अपने address से रिलेटेड एक आप लोगों को यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट देना पड़ता है। तो आप लोगों के पास हो सकता है कि आप लोगों के पास निवास प्रमाण पत्र हो या बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट होते हैं, जैसे कि आप लोगों का जो है चाहे तो आप लोग यहाँ पे जो है पंचायत हेडर का भी आप लोग चाहे तो फॉर्म मुखिया से साइन मोहर करा के दे सकते हैं, तो कुछ इस तरह से आप लोग दे सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो वैलिड डॉक्यूमेंट अगर आप लोग सेलेक्ट करते हैं तो आप लोगों को डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, तभी आप लोगों का यहाँ पे जो आगे का प्रोसेस आप लोगों को पता चलेगा। इसके लिए आप लोगों से पचास रुपये चार्ज लिए जाएंगे और आप लोगों को बहुत लगभग 24 घंटे या 48 घंटे के अंदर ही आप लोगों का यहाँ पे address अपडेटेशन हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे किसी किसी का टाइम भी लग जाता है, तो आप लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है। सेवन वर्किंग डेज में आप लोगों का यहाँ पे जो है जो भी चीज चाहे चाहे आप चेंज कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहे तो नाम भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे, उसके बाद आप लोग जो है यहाँ पे अपडेट आधार ऑनलाइन पे जाके आप लोगों को बहुत सारे जैसे कि ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें कि आप लोगों का नाम, address या फादर नेम कोई भी चीज आप लोग चेंज कर सकते हैं। सो ये पूरा कंप्लीट प्रोसेस था आप लोगों का ऑनलाइन आधार अपडेट का। आप लोगों को उम्मीद करता हूं कि कुछ इस तरह से आप लोग स्टेप्स अगर फॉलो करते हैं तो आप लोगों का यहाँ पे आधार अपडेट खुद से आप लोग कर पाएंगे। सो दोस्तों, यही एक वीडियो था, यही एक जानकारी था। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आप लोगों को पसंद आएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें और इसी तरह के अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं फिर से किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।